Hello students, welcome to mind nurture. मैं हूं कृष्णा। कैसे हैं आप सब लोग? मस्त, बढ़िया। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज हम लोग Biochemistry and clinical Pathology का चैप्टर नंबर वन, लेक्चर नंबर टू, जिसमें हम पढ़ने वाले हैं biochemicalorganisationofcell. Cell का biochemicalorganisation. ऑर्गेनाइजेशन क्या होता है? ऑर्गेनाइजेशन मतलब क्या होता है? कोई चीज कैसे बनी हुई है या उसके अंदर क्या-क्या चीजें पाई जाती हैं, है ना। जैसे कि मैं कहूं घर, घर किसका बना होता है? घर ईंटें भी हैं, पत्थर भी हैं, मिट्टी भी है, घर के लोग भी आते हैं उसके अंदर, है ना। तो ऑर्गेनाइजेशन क्या-क्या चीजें उसके अंदर हमें मिलने वाली हैं, तो उसके बारे में बायोकेमिकल है, केमिकली बायोकेमिकल, केमिकल ऑर्गेनाइजेशन क्या है, क्या चीज है उसके अंदर, ठीक है। तो स्टार्ट करते हैं हम लोग। तो सबसे पहले हेडिंग थी हमारे पास सेल। तो आओ, सेल की डेफिनेशन सबको पता है, फर्स्ट ईयर में भी सेल को बहुत अच्छे से तुम लोगों ने पढ़ा होगा और जाना होगा। तो यहाँ पे हम सेल के ऊपर ज्यादा डिस्कशन नहीं करेंगे, एक सिंपल सी डेफिनेशन ले ली यहाँ पर, जिससे कि एक सेल का कंटेंट पूरा हो जाए। सेल क्या होता है? Structure containing mass of cytoplasm. एक ऐसा स्ट्रक्चर जिसके अंदर बहुत सारा साइटोप्लाज्म हो ना। सेल के अंदर क्या भरा हुआ होता है? इसके अंदर ये पूरा, ये सारा का सारा क्या भरा हुआ है इसके अंदर? This is cytoplasm, है ना। तो एक ऐसा स्ट्रक्चर जिसके अंदर मास ऑफ साइटोप्लाज्म है, surrounded by semi permeable membrane. उसके आसपास जो बाहर की लेयर है किससे सराउंडेड हो रखी है? ये मेम्ब्रेन कैसी होती है? सेमी परमिएबल होती है, सबको पता होगा ये बात, ठीक है। कॉल्ड प्लाज्मा मेम्ब्रेन, इसको हम प्लाज्मा मेम्ब्रेन कहते हैं। Is called a cell, इस चीज को हम लोग सेल बोलते हैं। It encloses, इसके अंदर क्या क्या पाया जाएगा? Cytoplasm, many cell organelles. Cell organelles के अंदर क्या क्या आती हैं? फर्स्ट ईयर में पढ़ा होगा, माइटोकॉन्ड्रिया, गोल्जी बॉडी, न्यूक्लियस, तमाम चीजें हैं, along with nucleus and nuclear material, ठीक है ना, वो सब चीजें और साथ साथ में न्यूक्लियस और न्यूक्लियर मटेरियल, ये सब चीजें इसके अंदर पाई जाती हैं, इसी को हम लोग सेल बोलते हैं। अब हमारा उद्देश्य क्या है? बायोकेमिकल ऑर्गेनाइजेशन या केमिकल कंपोजिशन कह सकते हैं हम लोग यहां पर, कि आखिरकार केमिकली सेल है क्या, ठीक है। तो बात करें अगर इसकी Biochemistry की हम बात करते हैं तो देखो यहां पर क्या है, there is a wide diversity. अब यहां पे केमिकल एनालिसिस की बात चल रही है, तो ये वाला पॉइंट थोड़ा सा नॉलेज गेन करेगा तुम लोगों की। क्या गेन करेगा? नॉलेज। तो कह रहा है there is wide diversity in living organism. Living organism की वाइड डाइवर्सिटी है, कुत्ता, बिल्ली, चूहा, इंसान, हाथी, शेर, हर कोई अलग अलग है, बैक्टीरिया, हर कोई अलग अलग है। इन अवर बायोस्फीयर, हमारे बायोस्फीयर में now a question that arise in our mind, एक क्वेश्चन हमारे माइंड में आता है, are all living organism made of the same chemical? क्या दुनिया जहां का जितना भी ऑर्गेनिज्म है वो सब एक ही केमिकल से बना हुआ है? क्या सबका जो ऑर्गेनाइजेशन है, क्या बायोकेमिकल, ठीक है, बायो मतलब लिविंग थिंग्स के अंदर पाया जाने वाला केमिकल को सेम है, that is elements and compounds, क्या सबके अंदर सेम है? तो अब क्या हो रहा है, एक क्वेश्चन उठ गया यहां पर।
If we perform, अब कह रहा है कि अगर हम केमिकल एनालिसिस करें, if we perform chemical analysis on a plant tissue, plant के टिश्यू पे कर लें, एनिमल टिश्यू पे कर लें, या माइक्रोबियल पेस्ट, माइक्रोब का पेस्ट ले लें। एक पेस्ट का मतलब क्या है, एक माइक्रोब पे तो कर नहीं पाएंगे, तो बहुत सारे माइक्रोब्स होकर के एक पेस्ट जैसा बन जाता है, उसके ऊपर हम एनालिसिस करें, we obtain a list of element, हमें एक एलिमेंट की लिस्ट मिलती है, जैसे कि carbon, hydrogen, oxygen and several other and their respective content per unit mass of a living tissue. हमें ये सारे, अ, वो एलिमेंट मिला, मिलते हैं और साथ साथ में उसी से मिलती जुलती कुछ और चीजें मिलती है, और ये तीनों मिलती है, प्लांट के अंदर भी मिला, एनिमल में मिला, माइक्रो, सेम। अब कह रहा है if the same analysis is performed on a piece of earth, अगर यही एक्सपेरिमेंट किया जाए, एक अर्थ का टुकड़ा ले ले, मिट्टी ले ले, उसके ऊपर कर दें earth crust as an example of non living matter, ये नॉन लिविंग है, we obtain a similar list, हमको वही सारी लिस्ट मिली जो ऊपर के थे कंटेंट, वही इसमें भी पाए गए। अब what are the difference between the two list, अब चक्कर पड़ा कि दोनों में फिर अंतर क्या रह गया, क्या मिट्टी और हम लोग एक ही हैं? देखो है ना, जो चीजें बायोडिग्रेडेबल होती हैं वो नेचुरल होती हैं, मिट्टी अपने अंदर मिट्टी जैसी चीजों को समा लेती है, है ना, हम लोग पढ़ते हैं इसको, मिट्टी जो है अपने अंदर मिट्टी जैसी चीजों को समा लेती है, इसलिए जो चीजें मिट्टी गला ले जाएगी अपने अंदर, तो इसीलिए मिट्टी का कंटेंट और हमारे सेल का कंटेंट एक जैसा होता है। In absolute term no such differences, uh, differences could be made out. अगर एक्चुअली देखा जाए तो कोई भी डिफरेंस नहीं है, बट हाँ, हाउएवर अ क्लोजर एग्जामिनेशन, बहुत क्लोजली एग्जामिन करें तो रिवील करता है, बताता है that relative abundance, कोई कम ज्यादा है थोड़ा बहुत, ठीक है ना, of carbon and hydrogen with respect to other element is higher in living organism than in earth crust, है ना। लिविंग ऑर्गेनिज्म के अंदर कार्बन और हाइड्रोजन की क्वांटिटी थोड़ी ज्यादा है कंपेयर टू अदर। अब देखो जरा यहाँ पर क्या क्या एलिमेंट मिले, देखो यही सारे तो है केमिकल, ये एलिमेंट जो जो मिलते हैं हमारे ह्यूमन बॉडी में और अर्थ क्रस्ट में, hydrogen, carbon, oxygen, nitrogen, sulphur, sodium, calcium, magnesium, silicon. तो नाइट्रोजन की बात करें तो अर्थ क्रस्ट में बहुत कम है, इसके अंदर बहुत ज्यादा है। सिलिकॉन की बात करें तो इसमें बहुत ज्यादा है, इसमें बहुत कम है। तो थोड़ा बहुत डिफरेंस है, बाद बाकी पूरा कंपोजिशन सेम है। तो एक बात दिमाग में आती है कि अच्छा हाँ, जो मिट्टी है, जो मिट्टी का है और जो हमारे अंदर के केमिकल्स हैं वो ऑलमोस्ट क्या है, सेम है। ठीक है, एक एनालिसिस होगी हमारी। तो अब मुद्दा आता है हमारे पास बायोमोलिक्यूल्स का। ठीक है, तो molecules found in the living organism, है ना। बायोकेमिकल की बात करनी है हमें तो उसमें बात होगी किसकी, बायोमोलिक्यूल्स का जिक्र होगा। अब बायोमोलिक्यूल्स क्या होते हैं? बायोमोलिक्यूल्स आर ऑर्गेनिक मॉलिक्यूल। ये कैसे होते हैं? ऑर्गेनिक। ऑर्गेनिक कौन होते हैं? Carbon containing, जो कार्बन कंटेनिंग होते हैं, है ना, कार्बन और हाइड्रोजन होते हैं तो कार्बो हाइड्रोकार्बन बोल देते हैं, जिसमें कार्बन होते हैं उनके तो उसको हम लोग ऑर्गेनिक बोलते हैं। Specially macromolecule like carbohydrate, protein etcetera in living organism, है ना। तो बायोमोलिक्यूल क्या है? Biomolecules are the organic molecule, ये ऑर्गेनिक मॉलिक्यूल होते हैं, स्पेशली खास करके मैक्रोमोलिक्यूल। मैक्रो क्यों कहा गया? बड़ा, ठीक है ना। इनका साइज एक होता है करीब करीब <clears throat> हजार डाल्टन समथिंग है करके। डाल्टन मतलब होता है हजार एच एटम के बराबर, इनसे ज्यादा ही होता है तो इनको मैक्रोमोलिक्यूल बोल दिया जाता है। All living forms of life are made of similar macromolecule. देखो वही वाला जिक्र जो ऊपर हमने एक्सपेरिमेंट किया, तो कह रहा ऑल लिविंग फॉर्म, इस दुनिया में जितने भी लिविंग रूप हैं, जीवित चीजें हैं, वो बने हुए हैं सिमिलर मैक्रोमोलिक्यूल्स के, that are responsible for life, और यही मैक्रोमोलिक्यूल लाइफ के लिए रिस्पॉन्सिबल है, इनकी वजह से ही लाइफ है। All forms of life are composed of biomolecule only, जितने भी लाइफ के रूप हैं उन सब में बायोमोलिक्यूल ही होगा और कुछ नहीं होगा। Biomolecules are molecule that occur naturally in living organism, ये नेचुरली पाए जाते हैं लिविंग थिंग्स के अंदर। Biomolecule consist of mainly carbon and hydrogen with nitrogen, oxygen, sulphur and phosphorus. ये मार्क कर लेंगे, इंपॉर्टेंट है। बायोमोलिक्यूल के अंदर बेसिकली कौन कौन आते हैं? Carbon, hydrogen, nitrogen, oxygen and sulphur and phosphorus, ठीक है ना। बायोमोलिक्यूल इंक्लूड मैक्रोमोलिक्यूल, इसके अंदर कौन कौन आते हैं? Macromolecule like proteins, carbohydrate, lipids and nucleic acid. इन्हीं चार का जिक्र होने वाला है बायोमोलिक्यूल के अंदर, और इन्हीं चार चीजों से मिलकर के क्या बना होता है? हमारे सेल बने हुए होते हैं, ठीक है। Biomolecules are very large molecule of many atoms, ठीक है, कई सारे एटम से मिलकर के बनता है। That are covalently bonded, bonding कैसी होती है? कोवलेंट बॉन्डिंग होती है टुगेदर। तो ये बायोमोलिक्यूल के बारे में थोड़ी बातें थी कि बायोमोलिक्यूल क्या होते हैं, ठीक है, कैसे इनके बीच में बॉन्डिंग होती है, बेसिकली इनके अंदर पाया क्या जाएगा, जो मॉलिक्यूल हमारी बॉडी में पाए जाते हैं वो किस चीज के बने हुए हैं। तो यहाँ पे तुम याद रख सकते हो, देखो यहाँ पर क्या है, सी एच ओ एन, कौन है ये? चौन है ये। <laughs> क्या है ये? चौन। चौन के अलावा, सी एच ओ एन के अलावा यहां पर क्या है? एस और पी, है ना। चौन पी एस कर लो या चौन एस पी कर लो, है ना, एस पी चौन, जैकी चौन, वैसे ही एस पी चौन है ना, एस पी जो एक रहता है करके, तो एक नाम याद हो जाएगा। ये बेसिक, अ, क्या है, अ, एलिमेंट है जो हमारे पाए जाते हैं बॉडी के अंदर। आओ अब आगे देखें, अब क्या कह रहा है ये, organic and inorganic constituent of living tissues. अब जो टोटल, अ, हमारी बॉडी में पाई जाती हैं चीजें टिश्यू के अंदर, सेल के अंदर, उसको हम दो पार्ट में डिवाइड कर सकते हैं, ऑर्गेनिक और इनऑर्गेनिक। तो ऑर्गेनिक हमको पता है कार्बन कंटेनिंग, और ये क्या होते हैं? Non carbon containing, non carbon होते हैं, इनके अंदर कार्बन नहीं पाया जाएगा। अभी देखो क्लियर हो जाएगा। From chemistry point of view, और केमिस्ट्री के पॉइंट ऑफ व्यू से देखें, one can identify functional group like aldehydes, ketones, aromatic compounds etcetera. Chemistry के पॉइंट ऑफ व्यू से देखेंगे तो हमको क्या क्या मिलेगा? फंक्शनल ग्रुप मिलेंगे, या एल्डिहाइड मिल जाएगा मॉलिक्यूल के अंदर, कीटोन मिल जाएगा, एरोमेटिक कंपाउंड मिल जाएंगे। From biological point of view, अगर बायोलॉजिकल पॉइंट ऑफ व्यू से देखें, Biochemistry यानी कि उसमें बायोलॉजिकल व्यू भी आ रहा है, we shall classify them into amino acids, nucleotides, bases, fatty acids etcetera. एक और आता है इसके अंदर, वो कौन से होते हैं? पॉलीसैकेराइड, ठीक है ना। तो अगर बायोलॉजिकल पॉइंट ऑफ व्यू से देखें तो हमारे पास चार चीजें आती, कई सारे आते हैं, इस तरह से नेमिंग आती है जो मॉलिक्यूल हमारी बॉडी में पाए जाएंगे। अमीनो एसिड है, न्यूक्लियोटाइड है, फैटी एसिड्स है, पॉलीसैकेराइड्स है, शुगर है, ग्लूकोज है, ठीक है। तो ये बायोलॉजिकल पॉइंट ऑफ व्यू से आ जाएगा। अब ऑर्गेनिक कंस्टिट्यूएंट की बात करें, ठीक है, तो hydrogen, oxygen, nitrogen, carbon, phosphorus, sulphur, वही जो पीछे चॉन एसपी थे, SP Chon, normally make up more than 99% of the mass of living cell. More than 99% जो लिविंग सेल है वो इन्हीं चार चीजों से मिलकर बना हुआ है। तो क्या कार्बन भरा हुआ है कि केवल नाइट्रोजन भरा हुआ है? नहीं, इन लोगों ने आपस में मिलकर के एक नया ही स्ट्रक्चर बना रखा है। ये अकेले अकेले मौजूद नहीं होते हैं, ये आपस में मिल करके कुछ नया बना लेते हैं। देखो यहां बात समझ में आएगी, ठीक है। And when combined in various way, और जब ये अलग अलग तरीके से आपस में जुड़ते हैं, form, uh, form virtually all known organic biomolecule, और ये सब आपस में अलग अलग तरीके से जुड़ करके जितना भी बायोमोलिक्यूल है हमारी बॉडी के अंदर पाया जाता है उनके रूप भी ये बना लेते हैं। अब देखो formation of macromolecule within cell, hydrogen, oxygen, nitrogen, carbon, phosphorus, sulphur, है ना, एसपी चॉन, याद रखना ये, ठीक है, एसपी चॉन, ठीक। अब देखो इनका आपस में क्या है। अब देखो यहां पर क्या है, न्यूक्लियोटाइड कहां पाए जाते हैं ये, इनसे हमारा डीएनए आरएनए बना होता है। क्या बना होता है? न्यूक्लिक एसिड, है ना, आरएनए और डीएनए बना हुआ है। क्या क्या बना हुआ है? आरएनए और डीएनए। अब देखो इसके अंदर क्या क्या पाया जाता है, oxygen, phosphorus, carbon, hydrogen, clear है। अमीनो एसिड्स, इससे क्या बनती हैं? प्रोटीन्स बनती हैं। हमारी पूरी बॉडी प्रोटीन है, स्किन, आईज, हेयर, नेल्स, है ना, हमारे जो मसल्स हैं वो सब क्या है, हमारे एंजाइम्स, हमारी एंटीबॉडीज, सब कुछ किसका बना हुआ है? प्रोटीन का बना हुआ है। तो बहुत जरूरी होते हैं प्रोटीन्स, है ना। प्रोटीन किससे बनती है? अमीनो एसिड से बनते हैं। हमारा डीएनए आरएनए किससे बनता है? न्यूक्लियोटाइड से, ठीक है ना। तो हम कह सकते हैं यहां पर जो ये चीजें हैं ये क्या हैं? मोनोमर्स हैं। क्या है ये? मोनोमर्स। डीएनए आरएनए का मोनोमर न्यूक्लियोटाइड, प्रोटीन का मोनोमर अमीनो एसिड।
है ना, शुगर पॉलीसैकेराइड आ जाएगा ये, पॉलीसैकेराइड का मोनोमर शुगर और लिपिड के मॉलिक्यूल एसिटाइल कोएंजाइम ए, ठीक है। तो अब देखो यहाँ पर इसके अंदर कौन है, यहाँ पर नाइट्रोजन आ गया, फिर सिंपल शुगर, इसमें वही चॉन रहेंगे सी एच ओ एन, अच्छा सॉरी इसमें एन नहीं होता है, इसमें सी एच ओ रहेगा, ठीक है ना। एसिटाइल कोएंजाइम है, इसके अंदर कौन आ गया, सल्फर आ गया, ठीक है। सल्फर किसके अंदर मौजूद है, लिपिड्स के अंदर, फैट के अंदर, याद रखना फैट में स्पेशली सल्फर है, प्रोटीन में स्पेशली नाइट्रोजन है, और फास्फोरस क्या है, डीएनए आरएनए में पाया जाता है। वेरी इंपॉर्टेंट, सल्फर फैट में पाया जाएगा, फास्फोरस डीएनए आरएनए में पाया जाएगा, नाइट्रोजन प्रोटीन वाले पार्ट में पाया जाएगा। यानी कि एंजाइम में बताओ क्या मिलेगा हमें, नाइट्रोजन, सल्फर या फास्फोरस। तो एंजाइम किसका बना होता है, प्रोटीन। प्रोटीन किसकी बनी है, अमीनो एसिड की। अमीनो एसिड में क्या मिलता है, नाइट्रोजन। क्लियर है बातें, आगे आते हैं, ठीक है। तो हम लोग देख रहे हैं किस तरीके से वो बेसिकली एसपी चॉन में, ये एसपी चॉन है, ये पूरा के पूरा क्या कर रहा है, बार बार शब्द बोल रहा हूं इससे तुम्हें याद हो जाए, यही आपस में घूम घूम के मिल जाते हैं, ठीक है। यहाँ पे अब देखो ये तो चॉन तो हर जगह रहता है, चॉन नहीं, C H O, carbon hydrogen oxygen, ये सब में कॉमन है। कार्बन यहाँ पे क्या है, कार्बन हाइड्रोजन ऑक्सीजन, ठीक है, carbon hydrogen oxygen, carbon hydrogen oxygen, carbon hydrogen oxygen, ये सब में कॉमन है। अब न्यूक्लियोटाइड में फास्फोरस जुड़ जाएगा, इसमें नाइट्रोजन जुड़ जाएगा, इसमें कुछ नहीं रहता, इसमें सल्फर जुड़ जाएगा, ठीक है ना। तो सी एच ओ के अंदर एस, पी और एन, ये तीन चीजें अलग-अलग तरीके से मिलती हैं और ये अलग-अलग तरीके के हमारे पास केमिकल कंपाउंड बन जाते हैं। बात समझ में आई, ठीक है। अब देखो यहां पर जो नाइट्रोजन बेसिस की बात करें, नाइट्रोजन बेसिस क्या होते हैं, है ना, एडेनिन, प्यूरिन्स, ठीक है, न्यूक्लियोसाइड, यूरिडाइन, एडेनोसाइन और न्यूक्लियोटाइड एडेनाइलिक एसिड। तो ये कुछ कंपाउंड्स है, ये सब किसके अंदर पाया जाता है, ये डीएनए और आरएनए में पाया जाता है। किसमें पाया जाता है, डीएनए और आरएनए में, ठीक है। कुछ नए में ये, और ये अभी बिल्कुल भी इससे परेशान होने की जरूरत नहीं है। अभी ये, ये जो है ना biochemicalorganisation, ये चैप्टर तो हम लोगों को बहुत हलवा लगेगा जब हम लोग आगे बारी बारी से क्या क्या पढ़ेंगे, प्रोटीन पढ़ेंगे, डीएनए आरएनए पढ़ेंगे, है ना, पॉलीसैकेराइड शुगर पढ़ ही लिया हम लोगों ने, फिर प्रोटीन और वही पढ़ लेंगे, तो ये तो बहुत हलवा लगने लगेगा। वो सारे चैप्टर जब डिटेल में कवर कर लेंगे तो ये पार्ट हमको बहुत ही ईजी लगेगा, ठीक है, क्लियर है। तो ये हमको एक बात समझ में आ गई कि एसपी चॉन अलग-अलग तरीके से मिलते हैं और अलग-अलग तरीके की चीजें बनाते हैं। बेसिकली चार चीजें, कौन कौन है, nucleic acid, protein, polysaccharides and lipids. इन्हीं चार चीजों से मिलकर के एक सेल हमारा बना हुआ होता है, ठीक है। जैसे कि मैं बात करूं सेल मेम्ब्रेन की बात करूं तो सेल मेम्ब्रेन के अंदर क्या होता है, लिपिड्स होते हैं और साथ-साथ में फास्फोरस होते हैं ना, फॉस्फोलिपिड होते हैं, फॉस्फोलिपिड इसका कौन बना होता है, सेल मेम्ब्रेन बनी हुई होती है। सबसे ज्यादा बॉडी के अंदर पाई जाने वाली चीज सेल मेम्ब्रेन और साइटोप्लाज्म होता है। चलो आगे आते हैं।
नेक्स्ट आता है हमारे पास इनऑर्गेनिक। ऊपर तो बात की हमने ऑर्गेनिक की थी, इनऑर्गेनिक की बात कर लें तो इसमें sodium, potassium, calcium, magnesium, water और कुछ और अदर कंपाउंड्स हैं। सोडियम Na प्लस की फॉर्म में पाया जाएगा, ये K प्लस में, ये कैल्शियम प्लस टू प्लस में, ये magnesium two plus, water, sodium chloride, calcium carbonate, phosphate और सल्फेट के रूप हमारी बॉडी में पाए जाते हैं। और ये सारे के सारे क्या हैं, इनऑर्गेनिक रूप हैं, ठीक है, जो जिनसे कि मिलकर हमारा सेल बना होता है biochemicalorganisation में। ये सब मिलकर क्या करते हैं, हेल्प करते हैं। बात समझ में आ रही है? अब थोड़ा सा और आगे आते हैं। ऑर्गेनिक इनऑर्गेनिक क्लियर हो गया। ऑर्गेनिक इनऑर्गेनिक कंपोजिशन को डिवाइड करके पूछा जाएगा कि मतलब सेल का, अ, biochemicalorganisation में ऑर्गेनिक पार्ट क्या है, इनऑर्गेनिक पार्ट क्या है, बता दोगे easily. There are four general classes of macromolecule within the cell. Nucleic acid, ये अभी हमने देखा, प्रोटीन, पॉलीसैकेराइड एंड लिपिड्स। इन्हीं चारों को हमें डिस्कस करना है, चैप्टर हमारा खत्म हो जाएगा। आओ देखते हैं फटाफट। Cells generally contains many more protein molecule than DNA molecule. Cell के अंदर नो डाउट हमारी पूरी बॉडी प्रोटीन की बनी हुई है ना, इसलिए प्रोटीन बहुत ज्यादा जरूरी होती है बॉडी के लिए। डीएनए से बहुत ज्यादा प्रोटीन है, लेकिन DNA is the typically the largest biomolecule in the cell. ये मार्क कर लेंगे, लार्जेस्ट बायोमोलिक्यूल डीएनए, जोर से बोलो, largest biomolecule DNA. About 99% of the cellular molecule are water molecule. देखो लगभग 99% सेल के अंदर क्या है, पानी है। H two O, H two O, H two O, H two O से ही बना हुआ है वो। But with water normally accounting for approximately 70% of the total wet weight of the cell. इसका क्या मतलब है, अगर 99% कौन सा मॉलिक्यूल है, वाटर है, लेकिन अगर हम उसका वेट करते हैं, मान लो 100 ग्राम टिश्यू का वेट आता है एक उदाहरण के लिए, तो उसमें 70 ग्राम पानी होगा और 30 ग्राम बायोमोलिक्यूल्स होते हैं, ठीक है। तो वेट वेट मतलब गीला जब पानी मौजूद है, और ड्राई वेट होता है जब उसका पानी सुखा देते हैं धूप में रखा करके। Although water is obviously important to the vitally, uh, vitality, vitality मतलब होता है उसकी जो ऐसी चीजें जो जीवित रहने के लिए जरूरी हैं। Vitality of the living cells, the bulk of our attention is usually focused on the other 1% biomolecule. No doubt वो कह रहा है पानी बहुत ज्यादा इसके अंदर इंपॉर्टेंट है, बट हमारा फोकस कहां पर है, 1% बायोमोलिक्यूल। 99% तो क्या था, पानी था। हम फोकस करेंगे 1% बायोमोलिक्यूल, और इसी की हमें टॉपिक है, हमारा सब्जेक्ट ही है, ठीक है, तो यही पढ़ना है हमको। अब न्यूक्लिक एसिड सब लोग जानते हैं न्यूक्लिक एसिड क्या होता है। न्यूक्लिक एसिड क्या है, डीएनए और आरएनए, डीऑक्सीराइबोन्यूक्लिक एसिड, राइबोन्यूक्लिक एसिड, ठीक है। जिन बच्चों को ये थोड़ा सा चैप्टर टफ लगता है या ये चीजें समझ में कम आती हैं, तो जस्ट अभी एक बार पढ़ लें और इंतजार करें किसका, आरएनए और डीएनए वाला चैप्टर जब आएगा वहां डिटेल में पढ़ेंगे, बहुत मजा आएगा, ठीक है ना। आगे देखते हैं, nucleic acids are nucleotide polymer, है ना, न्यूक्लियोटाइड के पॉलीमर्स होते हैं।
हमने देखे थे ये, ठीक है। न्यूक्लिक एसिड ये किससे बना हुआ है? न्यूक्लियोटाइड। बहुत सारे न्यूक्लियोटाइड आपस में जुड़ते जाएंगे, जुड़ते जाएंगे, जुड़ते जाएंगे और एक न्यूक्लियोटाइड दूसरा, तीसरा, चौथा और क्या बनाते हैं? न्यूक्लिक एसिड बन जाता है हमारा। आगे आते हैं तो कह रहा है from the Greek word poly means several और मर मीन्स मीनिंग यूनिट। बहुत सारी यूनिट, सेवरल यूनिट आपस में क्या करेंगी? कंबाइन करती हैं और ये स्टोर करती हैं और transmit genetic information. Nucleic acid के क्या काम है? जेनेटिक इंफॉर्मेशन को स्टोर कर लेना और एक जनरेशन से दूसरी जनरेशन, है ना, माँ बाप के गुण बच्चों में कैसे आते हैं? न्यूक्लिक एसिड की वजह से आते हैं। अब chromosome, chromosome is deoxyribonucleic acid. Chromosome actual हम क्रोमोसोम जो बोलते हैं, ठीक है, वो बना किसका हुआ है? डीएनए ही होता है वो। अब यहाँ पे कुछ बच्चों को थोड़ा कंफ्यूजन हो जाएगा, मैं थोड़ा सा एक्सप्लेन कर देता हूँ यहाँ पर ताकि दिक्कत ना रहे। देखो बच्चों, ये डीएनए होता है इस टाइप से, देखा होगा इस टाइप से डीएनए। अरे हाँ ना बोल दो, ठीक सुन लिया मैंने। अब इस टाइप से डीएनए होता है ना, डबल स्ट्रैंड डीएनए होता है, तुम लोगों ने इस टाइप से देखा होगा, इस टाइप से, है ना, डीएनए तो है ही है। यही डीएनए जब माइटोसिस या मियोसिस होती है, अब मान लो इसको थोड़ी देर के लिए एक कर देता हूं, ठीक है, कि बहुत छोटा है, हमें दो अलग अलग दिख नहीं रही है, दो धागे इसके दिख नहीं रहे अलग अलग। जब माइटोसिस या मियोसिस होती है तो यही डीएनए आगे जाकर के ना कॉइल हो जाता है। क्या हो जाता है? कॉइल हो जाएगा आगे जाकर के, और कॉइल होने के बाद क्या बनता है? क्या शेप नजर आ रहा है? क्रोमोसोम का। दिस इज द क्रोमोसोम, है ना। और इसी में, इसी में जिन हिस्सों में इंफॉर्मेशन छुपी होती है, क्या छुपी होती है? मान लो पूरे डीएनए में इंफॉर्मेशन नहीं होती है, जिस पार्ट में इंफॉर्मेशन है, है ना, कि भाई इंसान गोरा है कि काला है, लंबा रहेगा कि पतला रहेगा, वो सारी इंफॉर्मेशन, इंफॉर्मेशन होती है, वो उसी को हम लोग क्या बोलते हैं? इसी पार्ट को हम लोग क्या बोलते हैं? जीन्स बोलते हैं। यानी कि जीन्स और क्रोमोसोम है कुछ नहीं, ये एक्चुअली है क्या? डीएनए ही होता है। डीएनए का इंफॉर्मेशनल पार्ट जीन कहलाएगा, डीएनए जब खूब सारा कॉइल हो जाएगा तो क्रोमोसोम कहलाता है। तो क्या कहलाता है? क्रोमोसोम कहलाता है। क्लियर है बातें? ये ये बात समझ में आ गई? डीएनए का इंफॉर्मेटिव पार्ट जीन कहलाएगा और जब बहुत सारा कॉइल हो जाता है तो क्रोमोसोम कहलाता है। ठीक है, अब देखो, a chromosome is deoxyribonucleic acid molecule and genes are the segment of intact DNA. एक पूरे डीएनए का छोटा सा पार्ट होता है कौन? Gene. The flow of information from nucleic acid to protein is commonly represented as. अब डीएनए अपने ऊपर प्रोटीन कैसे बनाता है? क्लास ट्वेल्व जो लोग फ्रेश करके आ रहे होंगे उनको ये बात पता होगी, अदरवाइज मैं यहाँ पे जिन लोगों को नहीं पता है बता दूं मैं, ठीक है। जैसे कि मान लो ये क्या है, ये डीएनए है, ठीक है। मैंने बताया जिस पार्ट को ये क्या है, जीन है। इंफॉर्मेशन का मतलब क्या है, मेरे अंदर एक प्रोटीन है, उस प्रोटीन की वजह से मेरे अंदर मेलानिन ज्यादा निकलता तो मैं काला हो जाऊंगा। मेरे अंदर एक प्रोटीन है जिसकी वजह से मेरे ग्रोथ हार्मोन ज्यादा निकलते हैं तो मैं लंबा हो जाऊंगा। तो अल्टीमेटली होना क्या है, हमारी बॉडी में कोई भी इंफॉर्मेशन है वो प्रोटीन के रूप में आती है। तो जो डीएनए का जीन वाला पार्ट है ये अपने ऊपर क्या बनाता है, मैसेंजर आरएनए बनवाएगा। क्या बनाएगा, मैसेंजर आरएनए। मैसेंजर आरएनए अपने ऊपर क्या बनवाता है, प्रोटीन। यानी कि this is the boss DNA. DNA हमारे क्या है, बॉस हैं। उसने कहा जाओ इंफॉर्मेशन आगे लेकर के प्रोटीन बनवाओ। इसने इंफॉर्मेशन किसको दे दी, एमआरएनए के रूप में। इंफॉर्मेशन आगे बढ़ी, इंफॉर्मेशन आगे बढ़ी, ये आ गया नोटिस, चलो भैया कौन सा प्रोटीन बनना है, जे वाला प्रोटीन बनना है। इसने अपने ऊपर प्रोटीन बनवा दी, है ना। तो पूरी प्रोसेस होती है जिसके अंदर कि हम लोग देखते हैं, इसको हम लोग क्या कहते हैं, ट्रांसक्रिप्शन और ये ट्रांसलेशन, है ना। आरएनए के ऊपर प्रोटीन का बनना क्या कहलाता है, ट्रांसलेशन, और ये क्या कहलाता है, ट्रांसक्रिप्शन, है ना। और डीएनए के ऊपर डीएनए बनता है तो क्या बनता है, रेप्लिकेशन। तो बस यही सारी चीज है यहाँ पर, थोड़ी थोड़ी पुरानी बातें हैं, कुछ नया कुछ नहीं है देखा जाए तो। इलेवन ट्वेल्थ के चल रहा है हमारे पास। तो क्या रहा है, डीएनए के ऊपर क्या बनेगा, messenger ribonucleic acid, mRNA. mRNA TR, अच्छा एमआरएनए अपने ऊपर क्या बनाता है, टीआरएनए बनाता है, ठीक है। टीआरएनए का कुछ काम होता है और राइबोसोमल आरएनए भी बनाता है। टीआरएनए ट्रांसफर करता है किसको, अमीनो एसिड को ले लेकर के आएगा, और राइबोसोमल आरएनए राइबोसोम बनाता है। इन दोनों की हेल्प से अल्टीमेटली क्या बनती है, प्रोटीन बनती है, ठीक है। तो प्रोटीन बनती है, which indicate that the nucleotide sequence in the gene of DNA specifies the assembly of, ठीक है ना। अब न्यूक्लियोटाइड डीएनए में कैसा सीक्वेंस है वो स्पेसिफाई करेगा assembly of nucleotide sequence in mRNA. उसी के हिसाब से मैसेंजर आरएनए की जो सीक्वेंसिंग है वो होगी, और मैसेंजर आरएनए की वजह से which in turn direct the assembly of the amino acid, और इसकी वजह से अमीनो एसिड का अरेंजमेंट होगा, और अमीनो एसिड आपस में मिलकर के क्या बनाते हैं, प्रोटीन बनाते हैं, है ना। फिर amino acid sequence in protein through the tRNA, tRNA की हेल्प से अमीनो एसिड ट्रांसफर आरएनए होते हैं, अमीनो एसिड को ले लेकर के आते हैं, एंड राइबोसोमल आरएनए मॉलिक्यूल, इन दोनों की हेल्प से अमीनो एसिड को सीक्वेंस किया जाता है और प्रोटीन बना ली जाती है, ठीक है। तो अल्टीमेटली क्या हो रहा है, बात समझ में आई। न्यूक्लिक एसिड का थोड़ा सा पार्ट था यहाँ पर। अब प्रोटीन बन गई है, प्रोटीन देख लेते हैं। Protein are amino acid polymer. Polymer पता है ना, मोनोमर पॉलीमर क्या होते हैं, ये क्या है? गोले, गोले नहीं है। सपोज ये क्या है, एक दो पांच छल्ले हैं, रिंग्स हैं। अभी मैं इसको क्या कर दूं, मशीन में लेके जाऊं और इन पांच रिंग को क्या कर दूं, तीन चार पांच, ये समझा चुका हूं मैं, है ना, पॉलीसैकेराइड वगैरह में बताया था मैंने। इनको आपस में जोड़ दूंगा जब मैं, तो अब ये क्या, इसको तुम छल्ले कहोगे, रिंग कहोगे? नहीं, अब तुम कहोगे सर ये तो चेन है। तो चेन क्या है, किसकी बनी हुई है, छोटे छोटे रिंग्स की। तो इनको हम लोग क्या कहते हैं, मोनोमर, और इसको हम लोग क्या देते हैं, पॉलीमर। ठीक है ना, जो बड़ी चीज बन गई छोटे से जुड़ करके। तो protein are polymer of amino acid. ठीक है, sorry, 20 different amino acids are used to synthesize protein. Total जो अमीनो एसिड्स होते हैं आई थिंक 24 या 25 है अप्रॉक्स यूनिवर्स में। हमारी बॉडी में केवल 20 लगते हैं और 20 होती हैं। तो हमारी बॉडी में कितनी पाई जाती हैं, 20 पाई जाती हैं। इनको हम दो कैटेगरी में डिवाइड कर सकते हैं, एसेंशियल अमीनो एसिड और non essential amino acid. Essential वो हैं जो हमारी बॉडी में नहीं बन पाती हैं, यानी कि हमारी बॉडी खुद से उसे बना नहीं पाती, तो हमें बाहर से लेना पड़ेगा, तो जरूरी हो गई। खाना नहीं खाओगे तो वाली अमीनो एसिड बॉडी में नहीं जाएगी तो दिक्कत हो जाएगी। और जिनकी जरूरत क्यों नहीं है, नॉन एसेंशियल है, भाई बॉडी खुद ही बना लेती है, खाना खाओ चाहे ना खाओ, बॉडी खुद बना लेती है उसको। That is called non essential amino acid. Clear है? प्रोटीन में फंक्शन है, प्रोटीन कैसे कैसे फंक्शन कर सकती है, ठीक है। प्रोटीन एक फंक्शन करेगी एंजाइम की तरह, प्रोटीन फंक्शन करेगी ट्रांसपोर्ट प्रोटीन की तरह, प्रोटीन फंक्शन करती है स्टोरेज प्रोटीन की तरह, ठीक है ना। अब देखो एंजाइम प्रोटीन्स हैं, ट्रांसपोर्ट प्रोटीन प्रोटीन्स हैं, स्टोरेज प्रोटीन प्रोटीन्स है। प्रोटीन किसका बना हुआ है? अमीनो एसिड का। अमीनो एसिड किसका बना होता है? चॉन का, सी एच ओ एन, ठीक है ना। तो all enzymes are protein, every reaction in living cells requires an enzyme. हमें पता है पूरी बॉडी में कोई भी रिएक्शन होगी तो उसमें एंजाइम की जरूरत पड़ती है, और एंजाइम किसकी बनी हुई है? प्रोटीन की बनी हुई है। तो अगेन देख रहे हो ना हमारी बॉडी में किस तरीके से वो जो बेसिक मॉलिक्यूल है उन्हीं का ही सारा जिक्र है यहाँ पर। Transport protein transport different compound either outside और inside of the cell. Cell के अंदर बाहर क्या करेंगे ये आ, चीजों को लेके जाते हैं। ये पार्ट हमने कहां पढ़ा है? फार्माकोलॉजी में हमने इसको डिस्कस किया है, ठीक है। एग्जाम्पल लाइपोप्रोटीन्स, लाइपोप्रोटीन का भी जिक्र हम लोग कर चुके हैं। Transferrin and iron binding protein in plasma और bilirubin binding protein in liver cells. तो कुछ एग्जांपल दे दिए, एग्जांपल याद करो ना करो, पता होना चाहिए क्या क्या। अब देखो हमारे सेल किस किस का बना होता है, उसके अंदर कौन कौन, अब देखो ये है तो सब प्रोटीन, प्रोटीन किसकी बनी हुई? Amino acid. Amino acid ultimately किसका बना हुआ है? चॉन का, ठीक है। Storage protein, myoglobin binds and stores O2 in muscle cells, है ना। मायोग्लोबिन क्या है? प्रोटीन है जो बाइंड करती है और स्टोर करती है ऑक्सीजन को। ऑक्सीजन की जरूरत रहती है हमारी बॉडी में तो उसको स्टोर कर लेती है मसल्स के अंदर, ठीक है, तो उसको स्टोरेज प्रोटीन कहा गया। अब डिफेंस प्रोटीन, डिफेंस में कौन आएंगे? एंटीबॉडीज वगैरह आ जाती हैं, है ना। डिफेंस प्रोटीन इन ब्लड और the at the surface of cell, clotting proteins and immunoglobulin. Immunoglobulin में IgE, IgA, antibodies, B cells, T cells, सब क्या है? प्रोटीन्स हैं।
कॉन्ट्रैक्टाइल प्रोटीन, ये प्रोटीन जैसे मैंने हाथ को श्रिंक कर रहा हूं, ये मैंने ऐसे करके क्या कर रहा हूं, हाथ को फोल्ड कर रहा हूं, ये जो कॉन्ट्रैक्शन हो रहा है ये किसकी वजह से हो रहा है? कॉन्ट्रैक्टाइल प्रोटीन की वजह से हो रहा है। किसकी वजह से हो रहा है? कॉन्ट्रैक्टाइल प्रोटीन की वजह से हो रहा है। ओके, तो कॉन्ट्रैक्टाइल प्रोटीन है ना, मैं बता रहा था कॉन्ट्रैक्टाइल प्रोटीन क्या है, जो हमारी मसल श्रिंक करती है, कॉन्ट्रैक्ट करती है। कौन कौन आती है उसके अंदर? एक्टिन, मायोसिन, ट्रोपोनिन, है ना, ये मिल करके मसल्स को मूव कराने में हेल्प करती हैं। Then structural protein, collagen and elastin, इनसे मिल करके हमारी मसल्स बनी हुई होती हैं, ठीक है। देन पॉलीसैकेराइड्स, पॉलीसैकेराइड्स के बारे में अब क्योंकि पॉलीसैकेराइड लेक्चर इससे पहले हमने कर लिया है तो बहुत अच्छे से पता होगा पॉलीसैकेराइड्स क्या होते हैं, ठीक है। और polymer of simple sugars that is monosaccharides. Types of polysaccharide एक होमोजीनियस होते हैं जिसमें सेम, अ, मोनोमर रिपीट करेगा। एक होते हैं हेट्रोजीनियस पॉलीमर जिसके अंदर क्या होता है, डिफरेंट डिफरेंट, अ, जो शुगर होते हैं वो रिपीट होते हैं। तो that contain only one kind of sugar. Example cellulose is polymeric polysaccharide consisting of only one type of monosaccharide, ठीक है ना, that is glucose. Heterogeneous polymer contain two और more than two types of monosaccharide, जैसे कि हेपारिन है, गामा ग्लोबुलिन है, ठीक है। ये क्या है हमारे पास पॉलीसैकेराइड्स हैं जिसके अंदर एक, अ, दो या दो से ज्यादा डिफरेंट टाइप्स के शुगर मौजूद होते हैं, ठीक है। तो ये सब चीजें पाई जाती हैं। नेक्स्ट आते हैं लिपिड्स। लिपिड्स क्या है? फ्रॉम ग्रीक वर्ड से आया है, lipos meaning fat are naturally occurring non polar substance that are mostly insoluble in water. पानी के अंदर ही सॉल्युबल नहीं होते हैं, यानी कि हम कह सकते हैं हमारी बॉडी का जो फैट है वो सब क्या है, लिपिड है। They are serve as membrane component, है ना, मेम्ब्रेन के जो कंपोनेंट होते हैं फॉस्फोलिपिड बाइलेयर, ठीक है, उसके अंदर कोलेस्ट्रॉल, ग्लाइकोलिपिड्स, फॉस्फोलिपिड्स, ये सब किसके बने हुए हैं, लिपिड्स के बने हुए हैं। यानी कि टोटल जो सेल मेम्ब्रेन है उसके अंदर लिपिड का बहुत बड़ा रोल होता है। स्टोरेज के रूप में पाया जाएगा, storage forms of energy triglyceride के रूप में मिलेगा। Precursor to the other important biomolecule, precursor मतलब दूसरे बायोमोलिक्यूल के बनने में ये हेल्प करता है, जैसे कि फैटी एसिड, इंसुलेशन बैरियर, है ना, यानी कि जो हम लोग कई बार से गिर जाते हैं, जो लोग मोटा आदमी होता है या जैसे कि शरीर थोड़ा भारी भरकम होता है, फैट ज्यादा होता है तो हमको चोट नहीं लगती है, है ना। जैसे कि मैं यहाँ पे सिर्फ हड्डी हड्डी है, मारो चोट ज्यादा लगती है, ऐसे कर लो यहाँ मारो तो चोट थोड़ा कम लगती है, तो इंसुलेशन का काम करता है, ठीक है। Neutral fat stores, protective coating to prevent infection and excessive gain और लॉस ऑफ वाटर, है ना, प्रोटेक्टिव कोटिंग होती है, बहुत ज्यादा वाटर का लॉस और गेन नहीं होने देगा, है ना। And some vitamin A D and K and hormones, steroid hormones, ठीक है ना। हार्मोन्स क्या है, जो स्टेरॉइड हार्मोन्स होते हैं वो फैट हैं, ठीक है। कुछ जो विटामिन है फैट सॉल्युबल होते हैं ए डी ई के, ठीक है, ये क्या है, इससे क्या है, वाटर के साथ इनका लॉस नहीं होता है। मेजर क्लासेस की बात करें तो सैचुरेटेड और अनसैचुरेटेड पाए जाते हैं। Saturated single bond, unsaturated double bond वाले होंगे, short medium and long chain के होते हैं, ये जैसे कि ट्राइग्लिसराइड एग्जांपल में आ गया हमारे पास।
देन लाइपोप्रोटीन्स हैं, लाइपोप्रोटीन का भी बहुत ज्यादा हम लोग बात कर चुके हैं, ठीक है, जिसके अंदर काइलोमाइक्रोन, ठीक है, very low density lipoprotein, low density lipoprotein, intermediate density lipoprotein and high density lipoprotein, है ना। फार्माकोथेरेप्यूटिक्स में हम लोग इसकी बात कर चुके हैं। फॉस्फोलिपिड्स होता है, ग्लाइकोलिपिड्स हैं, स्टीरॉइड्स हैं और इकोसोनॉइड्स हैं। तो ये डिफरेंट टाइप्स के लिपिड्स की क्लास है, यही सब मिलकर के क्या बना रहे हैं, सेल का स्ट्रक्चर तैयार कर रहे हैं। All lipids can be synthesized from the acetyl coenzyme A, ये याद रखेंगे, सारे लिपिड्स किससे बनते हैं, एसिटाइल कोएंजाइम ए से बनते हैं, which in turn can be generated from numerous different source, जो खुद बदले में कई दूसरी चीजों से बनता है, जैसे कि including carbohydrate, amino acids, short chain volatile fatty acids, ठीक है, ketone bodies and fatty acid, इन सबसे मिलकर के वो बनेगा। सिंपल लिपिड्स क्या होते हैं, include only those that are esters of fatty acids and alcohol. जो esters of fatty acids and alcohol होता है वो सिंपल कहलाते हैं। ये एग्जांपल है इसका, mono, di and triglycerides. Compound lipids include various material that contain other substances in addition to an alcohol and fatty acid. यानी फैटी एसिड अल्कोहल के अलावा जब कुछ और भी चीजें मौजूद होती हैं तो उसे हम कंपाउंड लिपिड बोल देते हैं, ठीक है, जैसे कि फॉस्फो एसाइल ग्लिसरॉल्स या स्फिंगोमाइलिन्स एंड सेरेब्रोसाइड्स। नेक्स्ट आते हैं हम लोग derived lipids, include those that can not be neatly classified, है ना, इसको हम लोग क्लियरली क्लासिफाई नहीं कर पा रहे हैं कि सिंपल है या कंपाउंड है, तो इसको हमने डेराइव में डाल दिया। जैसे कि स्टीरॉइड्स है, इकोसोनॉइड्स हैं, फैट सोल्यूबल विटामिन हैं, इन सबको हम लोगों ने डेराइव्ड लिपिड्स के अंदर डाल रखा है। अब एक टर्म और आता है इसके अंदर जो पाई जाती हैं, जो यानी कि सेल के अंदर चीजें पाई जाती हैं, और वो चीज क्या होती है, प्राइमरी और सेकेंडरी मेटाबोलाइट्स। अब उसके हिसाब से हम लोग क्या करते हैं, चीजों को डिवाइड कर लेते हैं। प्राइमरी मेटाबोलाइट्स को तुम लोग बहुत अच्छे से जान चुके हो। प्राइमरी मेटाबोलाइट्स क्या होते हैं, is a kind of metabolite that is directly involved in normal growth, है ना। मैंने क्या कहा, हम लोग, अ, बायोमोलिक्यूल्स को एक और तरीके से डिवाइड कर सकते हैं, प्राइमरी और सेकेंडरी मेटाबोलाइट्स। प्राइमरी मेटाबोलाइट्स वो हैं जो डायरेक्टली ग्रोथ में लगता है, जैसे कि क्या क्या है, फैट, प्रोटीन और शुगर, कार्बोहाइड्रेट, है ना। Carbohydrate, protein, lipids and vitamin, ये डायरेक्टली हमारी ग्रोथ में या किसी भी लिविंग ऑर्गेनिज्म की ग्रोथ में हेल्प करते हैं, तो उनको हम बोलते हैं primary metabolites. Compound other than these called primary metabolites, अच्छा, sorry, compounds other than these called secondary metabolites, यहां क्या आ जाएगा, सेकेंडरी। इनके अलावा compounds other than these called, okay sorry गलत हो रहा है यहाँ पे, वेट, ठीक है, थोड़ा डेफिनेशन उल्टी हो गई है। Compounds other than these called primary metabolites, जिनको हम प्राइमरी मेटाबोलाइट्स बोलते हैं, इनके अलावा जो कंपाउंड है जैसे कि alkaloids, flavonoids, rubber, essential oil, antibiotic, coloured pigment, scent, gums, spices, है ना, ये सब प्लांट्स के अंदर पाए जाते हैं, ठीक है। These are called secondary metabolites, इनको हम लोग क्या बोलते हैं, सेकेंडरी मेटाबोलाइट्स। ये जनरली कहां पाए जाते हैं, इसेंशियल ऑयल, रबर, ये सब कहां प्लांट में पाया जाएगा, ह्यूमंस के अंदर नहीं पाए जाते हैं। क्लियर है? तो अब सेकेंडरी मेटाबोलाइट समझ गए।
तो ये कुछ दे रखे हैं pigments, alkaloid, terpenoid, essential oil, toxin, lecithin, drugs, ठीक है। पॉलीमरिक पिगमेंट्स के अंदर कैरोटिनॉइड्स, एंथोसाइनिन, अल्कोलॉइड में मॉर्फिन है, कोडीन है, टर्पिनॉइड्स में मोनोटर्पिन्स है, डाइटर्पिन्स है, लेमन ग्रास ऑयल है, अर्बिन, रेसिन, ठीक है। ये सब चीजें क्या है हमारी सेकेंडरी मेटाबोलाइट्स के अंदर काउंट की जाती हैं। बात समझ में आ रही है? तो इन्हीं सब चीजों से मिलकर क्या है एक सेल बना होता है। प्लांट के अंदर थोड़ी सी ये चीजें एक्स्ट्रा होती हैं, उनके काम की नहीं होती है, उनके लिए एक्स्ट्रा होती है, बट सेकेंडरी मेटाबोलाइट्स कहीं ना कहीं उनके अंदर पाया जाता है। अब अगर हम बात कर लें मोटा मोटा फटाफट अगर एक नजर में डालने के लिए कि बायोमोलिक्यूलर समरी क्या है, तो ऑर्गेनिक बायोमोलिक्यूल किस से बना हुआ है? कार्बोहाइड्रेट, लिपिड्स, प्रोटीन और न्यूक्लिक एसिड। बिल्डिंग ब्लॉक क्या है? Monosaccharide, fatty acid, amino acid और न्यूक्लियोटाइड। फंक्शन क्या है? एनर्जी प्रोवाइड करवाता है, एनर्जी स्टोर करता है, स्ट्रक्चरल कंपोनेंट है, और ये क्या है? Store cellular information in the form of code. किसका बना हुआ है? कार्बोहाइड्रेट, सीएचओ और हम्म अब यहां पर कार्बो सीएचओ, प्रोटीन, सीएचओएन, ये एस को उठा करके हम यहां लगा देते हैं सीएचओएस, और न्यूक्लिक एसिड क्या हो जाएगा? सीएचओ और एन और पी, ठीक है ना। तो न्यूक्लिक एसिड के अंदर नाइट्रोजन बेस भी पाए जाते हैं, फॉस्फोरस भी होता है, ऑक्सीजन भी होता है, तमाम चीजें हैं। तो इस तरीके से क्या रहेगा कि हमें ये पता होना चाहिए किसके अंदर क्या पाया जाता है। क्लियर है? एग्जाम्पल में starch, glycogen, cellulose, fat, oil, waxes, steroid, enzyme, ये डीएनए, आरएनए आते हैं। तो एक एक कॉमन सी समरी हो गई कि हमारा सेल का ऑर्गेनाइजेशन में क्या-क्या चीजें मौजूद हैं। तो ठीक है, तो ये सारा क्या था हमारा सेल का ऑर्गेनाइजेशन था। और अब हम लोग देख लेते हैं Mind Nurture ऐप के ऑर्गेनाइजेशन के बारे में। Mind Nurture किस किस चीजों से बना हुआ है, उसके अंदर क्या-क्या चीजें हैं जिससे कि आपको अपने एग्जाम d pharma और एग्जिट एग्जाम में बहुत ज्यादा हेल्प मिलने वाली है। तो आओ जानते हैं अपने Mind Nurture ऐप के बारे में। तो यस, हमारे चैनल का जो नाम है Mind Nurture, उसी के नाम से अब ऐप आ चुका है जो कि गूगल के प्ले स्टोर पे मौजूद है। ठीक है, लेक्चर के लिंक में भी उसका डिस्क्रिप्शन दे रखा है, और चाहो तो डायरेक्ट कहां प्ले स्टोर पे जाकर के उसको डाउनलोड कर सकते हो। ठीक है, अब देखो यूट्यूब पर लेक्चर्स एंड नोट्स यूट्यूब पर भी अवेलेबल है फ्री ऑफ कॉस्ट, है ना। जब मैं पहले से ही पढ़ा रहा था ये, तो मैंने बच्चों से प्रॉमिस किया था कि लेक्चर और नोट्स जैसे डाल रहा हूं मैं यूट्यूब पर ठीक वैसे डालता रहूंगा, कोई चेंज नहीं आएगा। जितने लेक्चर मेरे ऐप में होंगे, जितने नोट्स मेरे ऐप में होंगे, उतने लेक्चर और नोट्स आपको यूट्यूब पर मिलेगा। बट क्या चीज आपको यूट्यूब पर नहीं मिलेगी, वो चीज है वन मार्क्स क्वेश्चन की प्रैक्टिस, जो वन मार्क्स इंपॉर्टेंट क्वेश्चन होंगे, ठीक है ना। वन मार्क्स क्वेश्चन में बेसिकली तुम्हारे पास क्या आते हैं, एमसीक्यू और फिल इन द ब्लैंक्स, ठीक है ना। ये तुम्हारे अब नए जो पैटर्न है उसमें नया एग्जाम पैटर्न है, ठीक है ना, उसमें MCQ fill in the blanks आ रहे हैं, दोनों मिलाकर के दस नंबर के ये आते हैं, दस नंबर के ये आते हैं, ठीक है। प्लस टू मार्क्स क्वेश्चन, यानी कि आप इतना सारा पढ़ेंगे, यहां वो कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन दूंगा मैं two marks, three marks, five marks की, अगर केवल आप उतना ही पढ़ लेंगे तो पास तो गारंटी हो जाएंगे, ठीक है। और हाँ, जब डिटेल नॉलेज चाहिए होगी, ठीक है, तो उसके लिए पूरा लेक्चर पढ़ेंगे भी और समझेंगे भी आप लोग, मैं तो पढ़ा ही रहा हूं, ठीक है। और जिस बच्चे को केवल पास होना है वो केवल मेरा क्या करेगा, इन क्वेश्चंस की प्रैक्टिस कर लेगा। लाइव क्लास होगी। अब मान लो मैं ये यूट्यूब पर लेक्चर को पढ़ा दिया है, अब वो कहीं कुछ तुम्हारा डाउट फंस गया है, ठीक है, तो वो कैसे कवर होगा वो, तो उसके लिए क्या होगा, लाइव क्लास होंगी। डाउट्स के लिए मैं आया करूंगा लाइव क्लास, जो कि अभी स्टार्ट ऑलरेडी हो चुकी है, बच्चे डाउट्स पूछ रहे हैं और क्लास चल रही है। सबसे बच्चा बच्चों बड़ी चीज जो होने वाली है एमसीक्यू टेस्ट की प्रैक्टिस। ये तो चलो एक बार को ठीक है, एमसीक्यू क्वेश्चंस, एमसीक्यू क्वेश्चंस की इतनी सारी प्रैक्टिस होने वाली है। हर लेक्चर से 15-20 क्वेश्चन, फिर पूरे चैप्टर से मिला करके 100-150 क्वेश्चन हो जाया करेंगे, जो कि तुम्हारे d pharm और सबसे इंपॉर्टेंट एग्जिट एग्जाम के ऊपर बेस्ड होने वाले हैं एमसीक्यू क्वेश्चन। अब देखो समस्या क्या है, ये एमसीक्यू क्वेश्चंस का टेस्ट हम लोग कहां नहीं ले सकते, यूट्यूब पर नहीं ले सकते। अब यूट्यूब पे क्या होगा मैं बताता हूं। ऐसे मैं चल रहा हूं, क्वेश्चन लिखा होगा, चार ऑप्शन लिखे होगा, मैं बोलूंगा बच्चों ये क्वेश्चन है, ये चार ऑप्शन है, इसका आंसर ये है। मजा नहीं आएगा ऐसे, ठीक है ना। मजा कैसे आएगा, क्वेश्चन सामने होगा, तुम पढ़ोगे और तुम आंसर क्लिक करोगे, पढ़ करके सोच करके, वो मजा आएगा, उससे प्रैक्टिस होती है असली, ठीक है ना। तो ये सबसे बड़ा पार्ट आपको मिलने वाला है। फिल इन द ब्लैंक्स के बारे में बात कर ही चुका हूं। Routine test for D pharm and exit exam, only 40% marks चाहिए, सबको पता है, 100 में से सबको कितना चाहिए, 40 नंबर में पास हो जाओगे, ठीक है ना। तो रूटीन टेस्ट, रूटीन टेस्ट का क्या मतलब है, मान लो चैप्टर 1 किसी सब्जेक्ट का खत्म हुआ, उसका टेस्ट हो जाएगा, फिर चैप्टर 2 खत्म हुआ, उसका टेस्ट हो जाएगा, फिर कंबाइंड टेस्ट होगा एक, किसका, chapter number 1 plus chapter number 2 का, फिर चैप्टर 3 मान लो खत्म हो गया, फिर उसके बाद एक कंबाइंड टेस्ट होगा 1 प्लस 2 प्लस 3, इस तरह से चलता रहेगा चलता रहेगा। एक टाइम वो आएगा 1 प्लस 2 प्लस 3, मान लो 13 चैप्टर है तो कंबाइंड टेस्ट हो रहे हैं। ये जो टेस्ट अगर बच्चा कोई मन से देता है, बहुत अच्छे मन से, तो मोर देन 95% उसका कहीं नहीं गया। और अगर बेमन से भी दे रहा है 20-30% तैयारी करके भी, तो 40% यानी कि 40 नंबर लाना, फिर उसके लिए फाइनल एग्जाम में बहुत आसान हो जाएगा। और सबसे बड़ी बात बेटा, जो पढ़ाई होगी ना हमारा, इस एग्जाम को टारगेट करके होगी, ठीक है ना। जो सब्जेक्ट तुम्हारे एग्जिट एग्जाम में आएंगे उसको टारगेट करके पढ़ाई होगी, यानी कि जब थ्योरी पढ़ोगे या क्वेश्चन अच्छे से कर ले जाओगे तो एमसीक्यू तो बहुत आराम से कर ले जाओगे, और एमसीक्यू जब बहुत आराम से कर ले जाओगे तो एग्जिट एग्जाम बहुत आराम से क्लियर कर ले जाओगे। बात समझ में आ रही है? और फीस बिल्कुल मिनिमल है, ग्यारह सौ रुपए पूरे साल के लिए सभी सब्जेक्ट्स की। फर्स्ट ईयर पूरा साल सभी सब्जेक्ट ग्यारह सौ रुपए, सेकंड ईयर पूरा साल सभी सब्जेक्ट फिर से ग्यारह सौ रुपए, यानी कि एक साल की फीस आपकी ग्यारह सौ रुपए पड़ रही है। इस फीस को अगर आप अपनी कॉलेज फीस से कंपेयर करोगे तो ना के बराबर है, महीने का तुम्हारा बानवे रुपए समथिंग पड़ता है जाकर के। इससे सस्ता, चीप और बेस्ट चीज आपको नहीं मिलने वाली है। उसके बाद भी अगर कोई क्वेरी है, कोई चीज समझ में नहीं आ रही है ऐप को लेकर के, ठीक है, या कुछ बच्चों को यह दिक्कत है, नोट्स का लिंक जो डिस्क्रिप्शन में दिया रहता है लेक्चर के, यूट्यूब के सभी लेक्चर, मेरा कोई लेक्चर ऐसा यूट्यूब पे नहीं है जिसमें मैंने नोट्स नहीं दिया है।
ठीक है, जिन बच्चों को नहीं पता, डिस्क्रिप्शन से निकालना नहीं आता है, मुझे कॉल कर लें या किसी अपने दोस्तों से पूछ लें। ठीक है, उसके बाद भी कोई दिक्कत है तो बेझिझक बिना हिचकिचाए मुझे कॉल करें, डाउट क्लियर करें इस चीज को लेकर के सर कैसे क्या है। ठीक है, मैं तुम लोगों को वो चीज बता दूंगा। क्लियर है, बात समझ में आ गई? और सबसे बड़ी चीज, ये सब करने के लिए क्या करना पड़ेगा? यस, रिवीजन। बिना रिवीजन के आप ये सारी चीजें नहीं कर पाओगे, यानी कि पढ़ना पड़ेगा, है ना। तो रिवीजन जरूर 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 करना। मैं हमेशा कहता हूं रिवीजन ही है सिलेक्शन। रिवीजन करोगे तो लाइफ में हर एक चीज में अचीव पा लोगे, हर एक चीज आपको अचीव हो जाएगी। ठीक है ना। तो क्या करते रहो, रिवाइज करते रहो और पढ़ते रहो। All the best.